दोस्तों यहाँ पे Tata Motors के शेयर के अंदर अगर आप आज के दिन देखोगे तो ऑलमोस्ट साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट आप लोगों को Tata Motors के अंदर देखने को मिली। तो दोस्तों इसके पीछे क्या वजह है जिसकी वजह से यहाँ पे Tata Motors में साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिली? क्वार्टर फोर का नंबर भी काफी ज्यादा पॉजिटिव रहा है यहाँ पे Tata Motors के लिए, उसके बाद भी आप लोगों को गिरावट क्यों देखने को मिली, ये चीज हम लोग जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। और Tata Motors का स्टॉक जिस लो, जिन लोगों के पास है, जिन शेयर होल्डर्स के पास अभी Tata Motors का स्टॉक पड़ा है, उनको क्या करना चाहिए, आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, दोस्तों सभी चीजों को मैं डिटेल में बात करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूंगा, जिन लोगों ने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं कर रखा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फटाफट जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं वहां पर भी शेयर करता रहता हूं। चलिए सबसे पहले यहाँ पे क्वार्टर फोर के नंबर के बारे में बात कर ली जाए Tata Motors के, तो देखिए क्वार्टर फोर का जो नंबर है दोस्तों, अगर नेट रेवेन्यू की बात कर ली जाए दोस्तों, तो आप देख सकते हैं नेट रेवेन्यू इन्होंने जो जनरेट किया दोस्तों, आप लोग देखिए 88,628 करोड़ का यहाँ पे Tata Motors ने नेट रेवेन्यू जनरेट किया। वहीं पे पिछले साल की बात कर ली जाए क्वार्टर फोर 2020 की, तो आप देखेंगे 62,493 करोड़ का नेट रेवेन्यू यहाँ पे जनरेट करते हुए नजर आए Tata Motors. वहीं पे अगर प्रॉफिट की बात कर ली जाए एक्सेप्शनल आइटम्स के, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्रॉफिट जनरेट किया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे Tata Motors ने 5703 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट जनरेट किया Tata Motors ने। वहीं पे पिछले साल दोस्तों Tata Motors 6512 करोड़ के नेट लॉस में थी। तो यहाँ पे प्रॉफिट देखिए, टाटा मोटर के नंबर देखिए तो काफी ज्यादा यहाँ पे पॉजिटिव निकल के आते हुए हम लोगों को नजर आए क्वार्टर फोर के अंदर। तो डेफिनेटली हम लोग यही सोच रहे हैं कि Tata Motors में आप लोगों को तेजी देखने को मिल सकती है। देखिए यहाँ पे पहली निगेटिव न्यूज तो ये निकल के आई Tata Motors में कि Tata Motors 2016 2016 में लास्ट डिविडेंड इन्होंने अनाउंस किया था और 2016 में ही आप लोगों को यहाँ पे Tata Motors डिविडेंड देते हुए नजर आई थी। ऑलमोस्ट चार साल से यहाँ पे Tata Motors डिविडेंड नहीं दे रही थी और लोग ऐसा उम्मीद कर रहे थे कि 2021 के अंदर आप लोगों को Tata Motors के अंदर डिविडेंड देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे 2021 के अंदर भी Tata Motors ने एक भी डिविडेंड यहाँ पे अनाउंस नहीं किया। एक तो ये निगेटिव न्यूज निकल के आ रही थी। दूसरा, अगर आप थोड़ा बहुत यहाँ पे टेक्निकल पैटर्न पे आप जाओगे, सबसे पहले मैं आप लोगों को वन आवर टाइम फ्रेम पे लेके जाना चाहूंगा। टेक्निकल पैटर्न पे अगर आप जाओगे तो सबसे पहले आप लोगों को नजर आएगा कि Tata Motors यहाँ पे आप लोगों को 3 फरवरी 2021, 3 फरवरी 2021 को Tata Motors 337 रुपीस के आसपास आता है। उसी लेवल पे आप लोगों को रेजिस्टेंस फेस करता है और रेजिस्टेंस फेस करने के बाद आप लोगों को Tata Motors में गिरावट देखने को मिलती है। वापस आता है उसी लेवल पे सेम फिर से कोशिश करता है, अगेन क्या फेस करता है दोस्तों, रेजिस्टेंस फेस करता है। रेजिस्टेंस फेस करने के बाद गिरावट देखने को मिलती है। तीसरी बार जाता है 337 रुपीस के लेवल को ब्रेक करने के लिए, सेम उसी लेवल पे आता है, रेजिस्टेंस फेस करता है, रेजिस्टेंस फेस करने के बाद वापस से गिरावट देखने को मिलती है।
चौथी बार जाता है दोस्तों, इस बार ब्रेकआउट भी कर देता है, लेकिन ये सस्टेन नहीं कर पाता, यहाँ पे सस्टेन होने की कोशिश करता है बट कहीं ना कहीं वापस से क्या हो जाता है, ब्रेकडाउन हो जाता है रेजिस्टेंस फेस करके, और ये फॉल्स ब्रेकआउट में आप लोगों का Tata Motors क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद अभी अब आप आ जाइए 337 के बाद, अब आप पांच मिनट के टाइम फ्रेम में आ जाइए। यहाँ पे देखिए टाटा मोटर Tata Motors ने कोशिश किया 337 रुपीस के लेवल को ब्रेक करने के लिए, सेम उसी लेवल पे आप लोगों को ऑलमोस्ट चार दिन पहले Tata Motors इसी लेवल पे 12 मई 2021 को रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आता है 337 पे। वापस आता है Tata Motors सेम उसी लेवल पे 337 रुपीस के लेवल को फिर से ब्रेक करने की कोशिश करता है 18 मई 2021 को, लेकिन अगेन आप लोगों को Tata Motors इसी लेवल पे रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आता है। ये कल के दिन की बात है दोस्तों। और उसके बाद दो बार यहां पे कोशिश करने के बाद बायर्स कहीं ना कहीं क्या हो गए, वीक पड़ते हुए नजर आए, और सेलर्स ने क्या किया, स्टॉक में बुरी तरीके से यहाँ पे सेलिंग की, और आज के दिन ही आप लोगों को Tata Motors में यहाँ पे भारी गिरावट देखने को मिली और गैप डाउन ओपन होता हुआ नजर आया। तो अभी यहां पे बात करें भाई, देखो Tata Motors में अभी अगर आप लोग एक चीज नोटिस करोगे, जिन लोगों के पास स्टॉक पड़ा हुआ है उन लोगों के लिए मैं बात करूंगा। तो अभी देखो यहां पे वन आवर टाइम फ्रेम में मैंने आप लोगों के सामने Tata Motors वापस से ओपन कर रखा है। तीन सौ दस रुपए के लेवल पे आप देखोगे तो मल्टीपल टाइम टाटा मोटर आप लोगों को इसी लेवल पे रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आया है। तो कहीं ना कहीं ये रेजिस्टेंस इसके पहले अगर आप देखोगे सेम तीन सौ दस रुपए के आसपास आप लोगों को सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है। इसके पहले भी देखोगे तो इसी लेवल पे आप लोगों को Tata Motors क्या करता हुआ नजर आया है, सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे तीन सौ दस रुपए का ये जो लेवल है दोस्तों Tata Motors का, ये सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा यहाँ से, और सपोर्ट लेके यहाँ से बाउंस बैक करने की कोशिश करेगा। अगर मान लो यहाँ पे तीन सौ दस रुपए का भी लेवल यहाँ पे Tata Motors तोड़ देता है, उसके बाद आप लोग क्या करके चल सकते हो। उसके बाद देखो यहाँ पे टू नाइंटी टू रुपीस का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, और फिलहाल यहाँ पे जो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया आप लोगों को Tata Motors के अंदर देखने को मिल रहा है वो आप लोगों के सामने है टू हंड्रेड एट्टी टू रुपीस के लेवल पे। अगर आप देखोगे मल्टीपल टाइम Tata Motors इस लेवल पे आया है और मल्टीपल टाइम आप लोगों को इसी लेवल पे Tata Motors सपोर्ट लेके बाउंस बैक करता हुआ नजर आया है। तो जो लोग के पास अभी यहाँ पे Tata Motors का स्टॉक पड़ा हुआ है, घबराने की बात नहीं है। टू हंड्रेड एट्टी टू रुपीस के नीचे आप चाहें तो अपना स्टॉप लॉस लेके चल सकते हो और यहां से Tata Motors आप लोगों को ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है। फिलहाल जो फ्रेश बाई करने के बारे में सोच रहा है Tata Motors को, उनको मैं एक ही बात बोलूंगा कि भाई देखो थ्री थर्टी सेवन रुपीस का लेवल बहुत बड़ा रेजिस्टेंस लेवल बन चुका है। अगर तीन सौ सैंतीस रुपए के ऊपर Tata Motors निकलता है तो ही आप लोगों को बाई करके चलना है, वरना अभी Tata Motors में आप लोगों को इग्नोर करके चलना है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताना। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अब हम आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।